वेल हमारी सास बहो और बेट्या की एंटर्टेन्मेंट वाली पार्टी तो तब तक अधूरी है चब तक ना दिखाएं हम आपको आपकी फेवरिट छो अनुपमा की एक खास चलक तो क्या कुछ हो रहा है आज अनुपमा की कहानी में वेल जो भी हो रहा हो I'm sure entertainment तो पका है है ना इस तरह पाटी में तमाशा कियो हो रहा है कौने आप लोग पापुजी अनुपमा ने पढ़ाया संस्कारो का पाठ ये मेरा माईक का है बर्खा भावी की लग गई क्लास ग्रह प्रवेश में ये कैसा कलेश जिहां स्टाप्लस के सीरियल अनुपमा में आज अनुपमा और अनुच के नए घर का ग्रह प्रवेश है और घर में रखी गई है पार्टी लेकिन बड़े लोगों के इस पार्टी में गेस्ट लिस्ट भी है इसका मतलब साफ साफ ये हुआ कि जो महमान इस लिस्ट में शुमार है बस वो ही इस पार्टी में शामिल हो सकते हैं बाकि किसी की कोई इंट्री नहीं होगी भाई बेटी अनुप्पा के नए घर के बुलावे पर जहां पूरा का पूरा शाह परिवार अनुप्पा और अनुच को उनके नए घर की बधाईयां देने पहुचा तो यहीं पर शुरू हुआ असली ड्रामा मेरे बच्चों की मम्मी का घर है तो प्लीज सर मैंने कहाना मैं सिफ अपनी ड्यूटी कर रहा हूं ए अकल से पैदलो क्या तुम्हें क्या लगता है यह मेरा पूरा परिवार मेरे बाप अपुजी मेरे बच्चे यह आप बिना इंविटेशन क्या हैं आप लोग एसे नहीं मानेगे तो आप लोग एसे नहीं मानेगे तो इसक्यूरी को बलाता हूं आप लोग भी तो देखें कि एक बेटी बड़े घर में शादी करने के बाद कैसे अपने बाप को बूल जाए अरह पर णक्ली शायराणे सक्की डिवादर गार नहीं तो यह फुटे लोग नहीं है तो यह उन्हों की बड़े लोग लोग नहीं है और भाई वहां पर मौजूद security guards और श्टाह परिवार के बीच जब ये ड्रामा हंगा में मतब्दील हुआ तो फिर इंट्री हुई बर्खा भावी की यानि की अनुपमा की जेठानी साहिबा की जिन्नों ने आकर जले पर नमक छुड़कने का काम किया इस तरहा पार्टी में तमार्शा क्यों बना रहे हो माइग गॉड भूत है लादीसग गॉड कोुन है आप लोग हम परिवार बाले है वह ऑनुछ देखिये सर बिना बाद के रिश्टे मंद बनाई है इनका नाम है गैसलिस में मैं, मुझे पता है हैं, यहां किया होता है। रिष्टेदार बनकर लोग बड़ी-बड़ी पातीज में आते हैं और उन्हें लगता है, किसी को पता नहें लएगा, कम किम एक वुमर का लिखास किया होता है। लिहास होता है मैडम! एक तो शाह परिवार के किसी भिशक्त को पहचाननी जिनकार तो किया ही किया बाकि इंडिया में बिन गुलाय शादी में आ जाने का दाना भी मारा उससे पहले कि वनराज शाह अपना आपाग हो देते आयन मौकि पर अनुपMA ने आकर बात सभाल ली यह मेरे बापुजी है यह मेरा माईका है, मेरा परिवार बापुजी, यह बरका भावी है यह परिवार मेरा कर्फ है और यह परिवार मेरा घर है मुझे कोई आईड़ा नहीं था कि आप लोग कौन है यही नहीं अनुक्मा ने संसकारू का परिचय देते हुए हाँ जोड कर अपने बापुजी से उनके साध हुए बुरे बरताव के लिए माफी भी मांगी और सदा सदा के लिए उन्हें इस घर में आने के लिए उनका वेलकम किया भाई इससे कहते हैं असली संसकार आज भले शाह परिवार की बहुरानी वहां की बेटी बन गई हो और अपना आंगन छोड़कर अनुच के साथ अपनी जिंदगी बसा ली हो लेकिन अपने रिष्टों को आज भी वो संजोए रखे है और अपसे इन्हें याद रखिएगा क्योंकि इनका इस घर में आना जाना लगा रहेगा माता पिता को अगर दर्वाजे पे दो बार घंटी बजानी पड़े तो ऐसा लगता है कि कुछ गलत होगे यहां तो मेरे माता पिता को दर्वाजे पे रोका गया सुरी सुरी बाप़ुजी माप कर दीजी मुझे यहां दर्वाजे पर होना चाहिए ठाव कि लिए मुझे होना चाहिए कि पेली ओरान कि कृद्शी है बाप़ुजी यह साहब धिर कभी नी होगा अब अपसे इht यह तर्वाजे आपकी आहड भर से खुणton है एने पबब एंग